श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा मन का कारक है। हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं वो चंद्रमा की स्थिति लेकर आती है और इस वजह से चंद्रमा की पोजीशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके अकॉर्डिंग हमारा दिन अच्छा या बुरा जाता है। तो आइए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं। दोस्तों, इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में बारहवें भाव में रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, बारहवें भाव में चंद्रमा के होने से आपको विदेश से लाभ होगा। विदेश में अगर आपका बिजनेस है या आप विदेश में नौकरी करते हैं तो आपके लिए ये समय शुभ रहेगा। विदेश से आप धन कमा पाओगे। विदेश से धन कमाने के अच्छे मौके आपको इस समय में मिल सकते हैं। जो स्टूडेंट्स पढ़ाई के लिए विदेश जाना चाहते हैं उनकी इच्छाएं भी पूरी हो सकती है। विदेश से आपको हर तरह का लाभ इस समय में मुमकिन है, लेकिन बाकी क्षेत्रों में लाभ होने की संभावना काफ़ी कम रहेगी, क्योंकि इस दिन सुबह से ही आलस्य से घिरे रह सकते हैं। काम करने की गति धीमी रहेगी, हर काम में रुकावटें नजर आ सकती है। इस दिन आपका मन भी परेशान रहेगा, किसी प्रकार का टेंशन भी आपको इस समय में सता सकता है। इस समय में आपको चोट लगने की संभावना भी रहेगी, तो आपको संभल कर रहना होगा। इस वक्त आपको यात्राएं भी करनी पड़ सकती है, लेकिन यात्रा करने के लिए समय अनुकूल नहीं है। अगर करनी ही पड़े तो सावधानी जरूर बरते, कहीं पर भी लापरवाही ना दिखाए। आज कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय ना ले, कोई नया निवेश बिल्कुल ना करे। इस समय में किसी पर भी भरोसा ना करे, कागजी कार्रवाई या संभल कर सोच समझ कर ही करे। पति पत्नी के बीच नोक झोंक हो सकती है। इस समय में हर काम में आपको सतर्क रहना होगा। किसी और के झगड़े से भी थोड़ा दूर ही रहिएगा, नहीं तो आप उसमें फंस सकते हैं। घर परिवार में अशांति का माहौल इस समय में देखने को मिल सकता है। इस दिन लव लाइफ में थोड़ा तनाव उत्पन्न हो सकता है। बीते हुए कल की बातों से भी परेशानियां आ सकती है। पार्टनर के साथ प्यार से पेश आए। अगर कोई विवाद की स्थिति उत्पन्न होती भी है तो उसे बढ़ने ना दे। इस दिन स्वास्थ्य ठीक रहने की संभावना भी काफ़ी कम रहेगी। इस समय में आप शारीरिक दुर्बलता महसूस कर सकते हैं, एनर्जी की कमी रह सकती है, सावधानी ज़रूर बरतें। और अपने माथे पर अगर आप चंदन या केसर का तिलक लगाते हैं तो शांति बनी रहेगी, आपका मन शांत रहेगा, झगड़े फसाद नहीं होंगे। खान पान में इस वक्त आप ध्यान रखें, योगा करें, एक्सरसाइज करें। इस दिन अगर आप पीले रंग का इस्तेमाल करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा और तीन अंक इस दिन आपके लिए लकी साबित हो सकता है। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। कभी-कभी हमारी पर्सनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजीशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशिफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है, इसलिए राशिफल को एक मार्गदर्शन के तौर पर लिया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा।